मुंबई के निशी और विवेक आज शादी के बारा साल बात दी वैसे ही हैं जैसे पहली बार मिले थे जिंदगी की स्ट्रगल्स और मुश्किलों से उनका ये रिष्टा और गहरा ही हुआ है ग्राफिक डिशाइनर निशी की क्लियर विजन और इग्स्टिंग स्टेंडर को रियालिटी में बदलने का चैलेंज या है हमारे आखिटेक्ट और इंटीर इसाइनर्स ने हलो है लवी जब ली जिए ग्रेटी जिए है लेलो है लीजिव वेलो है प्लीज कम ररकम okay so here we are sabse bada disaster में को लगत है हमारे घर का ये रूम है कहने के लिए ये एक study room है एक work space भी है और एक bedroom भी है but in actuality ये in basic कुछ भी नहीं है so we really need to bring out some creativity and make this an inspiring room so guys I have to say आपका living room actually बहुत ही interesting है काफी bada space है especially by Bombay standards this is luxurious living room में सब कोच है but कुछ भी नहीं है all the elements are present but itna poorly organized किया गया है that nothing works living room में हमारा प्लान ये है TV unit is in front of a very long wall उसे वह से ओठा के हम ब्रिक वाल के आगे रखेंगे which will frame the TV unit perfectly सोफास को रेरेंज करेंगे ताके ते फेस तर तीव और ओपन अप तर विंडो और विंडो की गुटेंज को चेंज करेंगे जिस लंबे दीवार पे तीव युनित रखेंगे उस पे हम डाइनिंग टेबल रखेंगे और उसे ब्यूडिफली फ्रेम कर देंगे और जिस तीवार पे तानी टेबल हुआ करता था वहां हम बाहर रखेंगे अरे भाया जी आपके पास वह वाइन बॉटल का धक्करन होता है ना वो मिलेगा ना दिखाईए ना इस जल्दी से यह मेरे बास यह सब कालेटिका है आपको कौन सब चाहिए जर आप जेख लिजिए अब मुझे यह सारा चाहिए अब मिलेगा निया अब तो आप मुझे नौ रुपे में देजिए अब काली ओगा दुकान ने तो भाया जितना भी है मुझे पैक करके देजिए जल्दी से लीजे भी आप तान्क यू पांटिट लविट कोग चेक study room का हमारा ये plan है study table वाली दिवार को हम texturize करेंगे ताकि the whole wall can be used as a pin-up board curtains को हम change करेंगे sofa combat का fabric or finish change करेंगे और उसकी पीछे की दिवार को हम एक interesting bookshelf लगाएंगे और lighting change करेंगे लग वाल शेख़ून और क लिवार लगवार को जवार थू तान्क लावर का हमार। लगला हूशन लगला हूशन लगला हूशन और लगला हूशन she's next it's just amazing I'm so thankful to Vivek to think like this for me and most of all are the designers and all of their whole team they've all struggled so much this very beautiful place it's just you just gave me my dream place झाल